नमस्कार और स्वागत है Bharat Yojna पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। हाल ही में पाकिस्तान मीडिया ने हर जगह ये रिपोर्ट फैला दी है कि पाकिस्तान में बहुत ही बड़े स्केल पर ऑयल और नेचुरल गैस के रिजर्व मिल चुके हैं। नाउ इन्होंने यहाँ पर ये तक कह दिया, ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये सब पाकिस्तान मीडिया से उठाई गई है। यहाँ पर लिखा हुआ है इतना ऑयल मिला है कि पाकिस्तान में जिससे पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती है, it can change destiny of Pakistan. कई पाकिस्तानी न्यूज़ आउटलेट्स ये क्लेम कर रहे हैं कि दुनिया में चौथे सबसे बड़े ऑयल रिजर्व मिले हैं पाकिस्तान को अपने कोस्टल एरिया के पास। नाउ मुझे ये यहाँ पर ये बोलना पड़ेगा, एक देश जब और बाकी सेक्टर्स में फेल कर गया है और कोई आईटी इंडस्ट्री ना हो, कोई मैन्युफैक्चरिंग ना हो, कोई सर्विस इंडस्ट्री ना हो, कोई बेसिकली आपके कंट्री को इंटरनेशनली किसी चीज़ के लिए, किसी चीज़ के एक्सपोर्ट के लिए जाना नहीं जाता, सिर्फ लिटरली आपका कंट्री फेमस है टेररिज्म के लिए, तो काफ़ी बार आप कह लीजिए डिस्कवरी कि कहीं से कुछ मिल जाए, कहीं से ऑयल मिल जाए, कहीं से नेचुरल गैस मिल जाए जिसको बेचकर एक कंट्री अपना कर्ज खत्म कर सकती है, ऐसे ख्वाब एक कंट्री देखना स्टार्ट कर देता है। तो लिटरली यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को उम्मीद है कि अचानक से इनको इतना तेल मिल गया है कि पूरी तकदीर पाकिस्तान की बदल जाएगी। नाउ आप में से कुछ लोग ये कह सकते हैं कि डेजा वू की फीलिंग आ रही है, डेजा वू होता है कि ये सुन सुन सुना सुना सा लग रहा है कि आज से बहुत टाइम पहले सेम खबर सब कुछ एग्जैक्ट वर्ड्स कहीं पर सुने थे। जी हाँ बिल्कुल, अगर आपको डेजा वू की फीलिंग आ रही है तो मैं आपको बता दूं 2018 में पाकिस्तान के जब उस वक्त पीएम थे, यहाँ पे देख सकते हैं imran khan जब पीएम थे 2018 में, उन्होंने ओपनली ये बात बोल दिया था कि पाकिस्तान को ऑयल और नेचुरल गैस की बड़ी डिस्कवरी हुई है। उस वक्त पाकिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे, उनको लग रहा था कि ये लकी आदमी बन गया है इनका प्राइम मिनिस्टर और इस आदमी की किस्मत इतनी अच्छी है, वर्ल्ड कप जीत लेता है, ऑक्सफोर्ड में पढ़ा हुआ है और ऑब्वियसली जब ये पीएम बना तो इसने कुछ ऐसी पॉलिसी बनाई होगी कि अचानक से पाकिस्तान को ऑयल मिल गया, नेचुरल गैस मिल गई। बट इन द एंड जब खुदाई हुई, जब पता करने की कोशिश करी गई कि क्या कराची के कोस्ट में, कराची के कोस्ट में ऑयल नेचुरल गैस है या नहीं है, तो कुछ भी यहाँ पे नहीं मिला। और उसके बाद आपने देखा होगा 2019 में ऐसे आर्टिकल पब्लिश हुए थे, bad news for prime minister Imran Khan, no oil gas reserve found in Pakistan offshore. तो मुझे लग रहा है देखिए पाकिस्तान इस बार ना एक टाइप का इंटरनेशनल स्कैम करने की कोशिश कर रहा है। हो यहाँ क्या रहा है कि अभी के लिए कोई ऑयल नेचुरल गैस डिस्कवर हुए नहीं है, मगर पाकिस्तान का मीडिया बार बार ऐसी रिपोर्ट फैला रहा है। और उसके बाद इनके पीएम ने यह कह दिया कि देखिए हमें पाँच बिलियन डॉलर चाहिए होंगे और इनको मिल भी जाएंगे, क्योंकि इनको उम्मीद है मिल जाएंगे ये पैसे आने वाले तीन सालों में। यहाँ पे आप कहोगे पाँच बिलियन डॉलर किस बात का, समझ समझाता हूँ आपको। पाकिस्तान की तरफ से जब बार बार इस बात को लेकर रिपोर्ट्स आती है कि यहाँ पे नेचुरल गैस हो सकता है, ऑयल यहाँ हो सकती है, तो कई इन्वेस्टर्स थोड़े बहुत इंटरेस्टेड हो जाते हैं और पाकिस्तान सिंपली इन इन्वेस्टर को ये कहता है कि देखो बिल्कुल ऑयल हो सकता है, इतना ऑयल हो सकता है कि वेनेजुएला जैसे कंट्री को टक्कर दे रहा होगा पाकिस्तान ऑयल रिजर्व के मामले में। बस नीड ये है कि द एक्सप्लोरेशन के जब आपको पता है कि देखिए यहाँ पे ऑयल है मगर एग्जैक्टली कहाँ पे है, आपको उसको आप एक्सट्रैक्ट कैसे करोगे, इसके लिए भी इनिशियली आपको बहुत सारा पैसा चाहिए होता है। और यहाँ पे आप देख पाओगे exploration alone required a hefty investment of around five billion dollar और साथ ही साथ इसमें चार से पाँच साल लग सकते हैं इस ऑयल के एक्सट्रैक्ट करने में अपनी ऑफशोर लोकेशन से। और shehbaz sharif ने आज से एक महीने पहले ये बात ओपनली कही थी कि पाँच बिलियन डॉलर इनके पास प्लेज हो चुके हैं। इनके हिसाब से अगेन मुझे पता नहीं है कि असल में हुआ नहीं हुआ, क्योंकि काफ़ी बार कुछ बोल देते हैं इन रियलिटी होता है, होता कुछ और है। पाकिस्तान के पीएम ने कहा था कि वो लकी इन्वेस्टर्स जिनको पाकिस्तान में निवेश करने का मौका मिला है उन्होंने अपनी तरफ से पाँच बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर दी है। प्लेज तो होता है यहाँ पे, सिंपली क्या है यहाँ पे ऑब्वियस थोड़ा बहुत करप्शन होगा। पाकिस्तान की मिलिट्री, इनके जो सरकार के ऑफिसर्स हैं वो थोड़ा बहुत पैसा खाएंगे, फिर घूम फिर के इन्वेस्टर का पैसा थोड़ा बहुत लगाया जाएगा ऑयल नेचुरल गैस की एक्सप्लोरेशन में। बाकी देखिए कुछ मिले या ना मिले उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता। imran khan का केस मुझे प्रॉब्ली याद है, उन्होंने भी कुछ इन्वेस्टर्स को फंसाने की कोशिश करी थी। इनके टाइम में पाँच बिलियन डॉलर वाले इन्वेस्टर फंसे नहीं थे, कुछ मिलियंस का ही इन्वेस्टमेंट हुआ था। उसमें ही पता लग गया था कि जो भी ये सपने देख रहे थे कि कराची के कोस्ट में ऑयल है, नेचुरल गैस है, कुछ भी ऐसा रियलिटी में नहीं हुआ था। तो इस बार देखिए सेम स्क्रिप्ट है, पाकिस्तान दोहराने की कोशिश कर रहा है। देखना ये होगा कि पाँच बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट जिसका ये क्लेम कर रहे हैं कि ये पैसा पाकिस्तान के थ्रू जाएगा और यूज़ किया जाएगा ऑयल नेचुरल गैस की एक्सप्लोरेशन में, क्या ये जेन्युइनली होती भी है या फिर नहीं होती है। और अगर यहाँ पर आपका सवाल ये है कि मान लो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग कि पाकिस्तान में जेन्युइनली ऑयल मिल गया, पाकिस्तान रातों रात सऊदी अरेबिया बन जाएगा, अगेन ये बहुत बड़ा फ़र्क है उस केस में भी कि वैसे आपको ये यहाँ बता दूँ सऊदी अरेबिया की सबसे बड़ी कंपनी है इनकी सरकारी ऑयल नेचुरल गैस की कंपनी अरामको ने ऑलरेडी चालीस पर चालीस परसेंट जो स्टेक है पाकिस्तान गैस एंड ऑयल, जो इनकी सरकारी कंपनी है गैस एंड ऑयल पाकिस्तान जिसको ये, ये लोग कहते हैं, इसमें ऑलरेडी परचेस कर रखा है। तो मेन जो यहाँ पे स्टेक होल्डर्स है ये ऑलरेडी सऊदी अरेबियन कंपनीज है। अगर कुछ प्रॉफिट होता भी है तो उसका सबसे बड़ा परसेंटेज सऊदी अरेबिया खाएगा, कुछ स्टेक बताया जाता है। यूएई के इन्वेस्टर्स का भी है। तो अगेन देखो ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के डेस्टिनी चेंज होने वाली है और अचानक से सब कुछ चेंज हो जाएगा पाकिस्तान के लिए और जो भी इनके कर्जे हैं या चुका चुकाना शुरू कर देंगे इस ऑयल की एक्सप्लोरेशन के बाद। बट देखना यहाँ ये होगा कि क्या फिर से जो imran khan के अंडर पाकिस्तान ने किया था सेम चीज़ यहाँ पर रिपोर्ट होती है, क्या सच में ग्लोबल इन्वेस्टर्स इतने वे मुझे वर्ल्ड यहाँ पर यूज़ करना पड़ रहा है कि एक चीज़ जब वो देख चुके हैं 2019 में फिर से एक हाइप पे बिलीव करके क्या ये पाँच बिलियन डॉलर पाकिस्तान में प्लेस करेंगे for oil and natural gas exploration. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ डेवलपमेंट्स आती है तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो लाता रहूँगा। नमस्कार और स्वागत है Bharat Yojna पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। हाल ही में पाकिस्तान मीडिया ने हर जगह ये रिपोर्ट फैला दी है कि पाकिस्तान में बहुत ही बड़े स्केल पर ऑयल और नेचुरल गैस के रिजर्व मिल चुके हैं। नौ इन्होंने।